सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। पहला प्रश्न बताइए, भारत का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल सिटी कौन सा बना है? गुजरात का केवड़िया। और अगर आपसे पूछा जाए ना कि भारत का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल फ्रेंडली हाईवे कौन सा बन रहा है, दिल्ली चंडीगढ़ हाईवे। और इलेक्ट्रिक से आपको याद आएगा रेलवे पूरी तरह से कब इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगा, 2023 तक। और पूरी तरह से रिन्यूएबल एनर्जी, ग्रीन एनर्जी पे चलने लगा कब तक, 2030 तक। और बताओ 2030 तक का हमारा रिन्यूएबल एनर्जी अक्षय ऊर्जा का टारगेट कितना है, 450 गीगावाट का है। और अभी आपको याद होगा 500 फुट पर विश्व का सबसे ऊंचा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन स्थापित किया गया हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश के काजा में। फिर बताइए वर्ल्ड मॉस्किटो डे 20 अगस्त को, थीम क्या रही, reaching the zero malaria target. Malaria को खत्म करने का लक्ष्य हमारा 2030 है। मलेरिया दिवस 25 अप्रैल को होता है। मलेरिया मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है और डेंगू मादा एडीज एजिप्टीज मच्छर के काटने से होता है। चलो बताओ वर्ल्ड डेंगू डे कब मनाते हैं, कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ। अगला है राष्ट्रीय युवा पुरस्कार किसे दिया गया, मोहम्मद आजम को। एक नेशनल यूथ डे भी याद रखो इसी से, 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिन को। इंटरनेशनल यूथ डे 12 अगस्त को होता है। अभी ग्लोबल यूथ डेवलपमेंट इंडेक्स आया था 2020 वाला, उसमें भारत 122वें स्थान पे था, टॉप पे सिंगापुर रहा। एटना ज्वालामुखी किस द्वीप पर है, सिसिली द्वीप पर है। और कहाँ है ये, इटली में है। इटली में एक स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है, जिसे भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ भी कहा जाता है। ये किस द्वीप पर है, लिपारी द्वीप पर है। एग्जाम में प्रश्न आया था ये द्वीप वाला, इसलिए बता रहा हूं मैं आपको। आपको ये तो पता होगा एटना ज्वालामुखी कहाँ पर है, इटली में है। प्रश्न आया था किस द्वीप पर है, सिसिली द्वीप पर। विसुवियस ज्वालामुखी भी आपको इटली में मिलेगा। बताओ कौन सा महाद्वीप जहां पे एक भी ज्वालामुखी नहीं है, ऑस्ट्रेलिया। विश्व का सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है, माउंट कोटोपैक्स, जो आपको मिलेगा इक्वेटर में। और ज्वालामुखी में सबसे ज्यादा कौन सी गैस निकलती है, तो जलवाष्प, वाटर वेपर। अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी किलिमंजारो है, किस देश में है, तंजानिया में। अभी बीएसएफ के नए डायरेक्टर जनरल बने थे, पंकज कुमार सिंह नाम है। ITBP Indo Tibetan border police के नए बने थे डायरेक्टर जनरल, क्या नाम है, संजय अरोड़ा। फिर बताइए वर्ल्ड रेफ्यूजी डे, विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया गया, तो आंसर होगा 20 जून को। और इसकी क्या थीम थी, together we heal learn and shine. World yoga day 21 जून को मनाया गया। इस बार हमने 7वां विश्व योगा दिवस मनाया था। थीम थी yoga for wellness. United Nation ने इसकी जो थीम दी थी वो थी yoga for wellbeing. World hydrography day ये 21 जून को मनाया जाता है। इसकी क्या थीम थी, 100 year of international cooperation in hydrography. और आपको याद होगा भारत के जो पूर्व प्रमुख हाइड्रोग्राफर वाइस एडमिरल थे विनय बधवार, इनको ब्रिटिश सरकार ने अलेक्जेंडर डेलरिम्पल पुरस्कार से सम्मानित किया था।
पूर्व मैंने इसलिए बोला क्योंकि अभी इनका वक्त समाप्त हो गया और अभी नए भी बन गए हैं। चलो बताओ अभी नए प्रमुख हाइड्रोग्राफर कौन बने हैं? बताओ। वर्ल्ड म्यूजिक डे ये 21 जून को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस 23 जून को होता है ये। United Nation Public Service Day यानी कि संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस 23 जून को होता है। अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस 23 जून को होता है। और अंतर्राष्ट्रीय नाविक दिवस डे ऑफ सी फेयरर 25 जून को। इसकी थीम थी seafarer at the core of shipping future, नाविक शिपिंग के भविष्य के मूल में। MSME day micro small medium enterprises day 27 जून को होता है। इसकी क्या थीम थी? MSME 2021 key to an inclusive and sustainable recovery. वैसे एमएसएमई मंत्री कौन है हमारे? चलो ये भी कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ। वर्ल्ड सिकल सेल दिवस ये 19 जून को होता है। अब पुराने महीने के Current Affairs का रिवीजन करेंगे। तो बताइए किस भारतीय मूल की नर्स को कोविड 19 सेवाओं के लिए सिंगापुर के राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? कला नारायण स्वामी इनका नाम था। तो कोरोना काल में इन्फेक्शन कंट्रोल प्रैक्टिस का उपयोग करने के लिए ये सम्मान मिला था इनको। किस Bank ने इंस्टा क्लिक बचत खाता लॉन्च किया था? Bank ऑफ बड़ौदा ने। और Bank ऑफ बड़ौदा में दो बैंकों का विलय हुआ था, मर्जर हुए थे, देना Bank और विजया Bank का, याद रखना। इसकी टैगलाइन होती है इंडियाज इंटरनेशनल Bank. उसके अलावा पूरी तरह से paperless digital online saving account भी इन्होंने शुरू किया था। हेडक्वार्टर मिलेगा इसका आपको वडोदरा गुजरात में। चेयरमैन कौन है? हसमुख अधिया है। Australian 2020 Miles Franklin literary award का विजेता चुना गया था तारा जून विंच को। तो ऑस्ट्रेलियाई लेखक हैं और अभी इन्होंने अपनी पुस्तक यील्ड के लिए ये अवार्ड जीता था। दुनिया में टॉप 50 मोस्ट वैल्यूएबल फर्म्स की लिस्ट में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड कौन से स्थान पर रही थी? 48 नंबर पर रही थी। और इस लिस्ट में 1700 अरब डॉलर के मार्केट कैपिटल के साथ सऊदी अरब की अरामको ये टॉप पे थी। निकारागुआ गणराज्य अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन इंटरनेशनल सोलर अलायंस फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला कौन सा देश बना था? तो एट्टी सेवेंथ। ये इंपॉर्टेंट इतना नहीं है, ये याद रखो कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? गुरुग्राम हरियाणा में है। और निकारागुआ गणराज्य ये एक सेंट्रल अमेरिकन कंट्री है जिसका कैपिटल होता है मैनागुआ, करेंसी है निकारागुआ कॉर्डोबा। इस देश को विश्व व्यापार संगठन World Trade Organization General Council द्वारा ऑब्जर्वर का दर्जा मिला तो तुर्कमेनिस्तान को ये 25वां ऑब्जर्वर बना था। तुर्कमेनिस्तान कैपिटल एशगबत होती है, करेंसी है तुर्कमेनिस्तानी मनत। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की बात कर लो और इसका हेडक्वार्टर आपको मिलेगा जेनेवा स्विट्जरलैंड में। इसके डायरेक्टर जनरल कौन है, चलो ये बताओ कमेंट बॉक्स में टाइप करके। किस राज्य की सरकार ने डेयरी क्षेत्र के विकास के लिए अमूल के साथ समझौता किया था? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश ने।
अमूल के सीईओ आर एस सोधी है। हेडक्वार्टर आनंद गुजरात में है। ग्रामीण युवाओं को प्रशिक्षित करने के लिए एनएसडीसी यानी कि नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के साथ समझौता किया था एयरटेल पेमेंट Bank ने। ये सबसे पहला पेमेंट Bank के 2017 में आया था ये। इसके एमडी सीईओ अनुब्रत विश्वास है। एम्स ने कोविड 19 रोगियों को ट्रैक करने के लिए स्मार्ट रिस्ट वॉच लॉन्च की थी। कहाँ पे? नागपुर में। आईआईटी नागपुर और आईआईटी जोधपुर के साथ मिलकर के। एम्स मतलब All India Institute of Medical Science. मंगल पर अपना पहला स्वतंत्र मिशन तियानवेन वन को लॉन्च किया था चाइना ने। इसके साथ जो रोवर भेजा था उसका नाम है जुरोंग।
फिर बताइए रायमोना ये किस राज्य का छठवां राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क बना है? तो आंसर होगा असम का। और ये जो है ये गोल्डन लंगूर के लिए फेमस है, जिसे प्राइड ऑफ बोडोलैंड भी कहा जाता है। और असम का भी सातवां नेशनल पार्क या भारत का सबसे नवीनतम नेशनल पार्क कौन सा बना है? देहिंग पटकई नेशनल पार्क। तो याद रखना असम में टोटल सात नेशनल पार्क हो चुके हैं। पहले पांच कौन कौन से थे? काजीरंगा जो कि एक सिंग वाले गेंडों के लिए फेमस है, Manas national park, Nameri national park, Orang national park और डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क। बताइए किसे यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो आंसर ऑफ the Abdullah Shahid को। मालदीव के विदेश मंत्री हैं ये, अभी सेवेंटी सिक्स सेशन के लिए इनको अध्यक्ष चुना गया है। और फिर बताइए 2024 में एफ आई एच यानी कि international hockey federation hockey five world cup की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ये हॉकी का एक नया टूर्नामेंट है। ये होंगे ओमान के मस्कट में। ओमान से आपको दो पॉइंट याद रखने हैं। एक तो 2019 का गांधी शांति पुरस्कार के लिए ओमान के दिवंगत सुल्तान कबूस बिन अल सैद को चुना गया। यहाँ की करेंसी ओमानी रियाल है। और 2021 का दूसरा चक्रवात जो कि बंगाल की खाड़ी से उठा था जिसका नाम था यास, उसका नाम यास किसने दिया था? ओमान ने। और 2021 का पहला चक्रवात जो अरब सागर से उखाटा उठा था उसका नाम था तौकाते, वो नाम म्यांमार ने दिया था। बताइए किस राज्य सरकार ने प्राण वायु देवता पेंशन योजना को शुरू किया? हरियाणा ने। इसमें क्या होगा? पिचहत्तर वर्ष से ज़्यादा उम्र के जो वृक्ष होंगे उनकी देखभाल के लिए सरकार पच्चीस सौ रुपये देगी। अब बताइए स्कूली शिक्षा में परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स में कौन सा राज्य टॉप पे रहा? तो आंसर होगा पंजाब। सेकंड पे चंडीगढ़, तीसरे पे रहा तमिलनाडु। इसको हमारे पूर्व शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने जारी किया था। वर्तमान में आपके शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान। बताइए एचएसबीसी इंडिया के नए सीईओ कौन बने? हितेंद्र दवे। एचएसबीसी का वैसे हेडक्वार्टर लंदन में है, इसके सीईओ नोएल क्विन है। एच फॉर्म क्या होता है? Hong Kong and Shanghai banking corporation. किस हवाई अड्डे ने नेट एनर्जी न्यूट्रल स्टेटस प्राप्त किया? केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट ने वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस की बात कर रहे हैं। किस यूनियन टेरिटरी ने जहां वोट वहां वैक्सीनेशन अभियान शुरू किया? तो आंसर होगा दिल्ली। मतलब पैंतालीस फोर्टी फाइव ईयर से ज़्यादा उम्र के जो व्यक्ति हैं जिन्होंने जहां पे वोट दिया था ना वहीं पे वैक्सीन लगनी थी। हिमाचल प्रदेश सरकार किसे रोकने के लिए एंटी हेल गन स्थापित करने जा रही है? तो आंसर होगा ओलावृष्टि को। एंटी हेल गन ये एक तरह की मशीन है जो बादलों में ओलों के विकास को बाधित करती है, रोकती है। कैसे? शेक वेव्स उत्पन्न करके, क्योंकि जो ओले होते हैं जो फसलों पे गिरते हैं तो फसलें बर्बाद हो जाती है। किस फिल्म को सिक्सटी सेवेंथ राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार 2021 में पर्यावरण संरक्षण पर सर्वश्रेष्ठ फिल्म राष्ट्रीय पुरस्कार मिला? तो आंसर होगा वाटर ब्यूरियल, और ये अरुणाचल प्रदेश की है। इसके निर्माता निर्देशक शांतनु सेन है। तो अब हम लोग कल के Current Affairs को रिवाइज करेंगे।
तो चलिए कल के Current Affairs को रिवाइज करते हैं। बताइए, जम्मू कश्मीर Bank के एमडी सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा बलदेव प्रकाश को। किसका स्थान लेंगे ये? आर के छिब्बर का। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने विश्व का पहला FIFA for school programme launch किया? तो आंसर होगा उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने। फीफा का हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। फीफा वर्ल्ड वाइड फुटबॉल को रेगुलेट करने वाली बॉडी है जिसके प्रेसिडेंट ज्ञानी इन्फेंटिनो हैं। एम्स में एक जंग लड़ते हुए नाम की बुक को किसने लिखा? हमारे पूर्व शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने। वर्तमान में शिक्षा मंत्री एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? धर्मेंद्र प्रधान। केंद्र सरकार ने किसकी अध्यक्षता में प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद का पुनर्गठन किया? तो आंसर होगा doctor Bibek Debroy. Indian Federation of Green Energy Award से सम्मानित किया गया टीवीएस मोटर कंपनी को। और किस राज्य में आवास योजना का भी उद्घाटन किया गया? तो गुजरात में। अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेट दिवस मनाया गया अभी 29 अक्टूबर को। गूगल पे ने ने स्वास्थ्य बीमा की पेशकश करने के लिए किसके साथ समझौता किया? एसबीआई जनरल इंश्योरेंस के साथ, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। एमडी सीईओ प्रकाश चंद्र कांडपाल है। Global climate tech investment trend report में भारत नवे स्थान पर रहा, टॉप पे यूएसए है। अर्थशास्त्र और सांख्यिकी निदेशालय की वार्षिक रिपोर्ट के अनुसार दिल्ली में लिंगानुपात 220 से बढ़कर प्रति हजार पुरुषों पर कितनी महिलाएं हो गई? तो आंसर होगा 933। गोवा में अभी किसने स्वस्थ महिला स्वस्थ गोवा की पहल की शुरुआत की है? तो आंसर होगा यूवीकेन फाउंडेशन ने। और एडलगिव हुरुन इंडिया परोपकारी सूची में टॉप पर रहे विप्रो के संस्थापक अजीम प्रेम जी। तो गाइज ये था आज का आपका रिवीजन वाला सेशन। सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करके इसे अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.